दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि कैसे आप अपने प्रोडक्ट की पैकेजिंग को और भी ज़्यादा इफेक्टिव बना सकते हैं ताकि आपकी सेल्स स्काई हाई हो जाए। कर्ट मजेलनिकी, जो एक साउथ पैक पैकेजिंग के वाइस प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने भी कहा है great products demand great packaging. तो चलिए डीप डाइव करते हैं इस टॉपिक में। First first impression is the last impression. ये तो सब जानते हैं कि पहला इंप्रेशन कितना इंपॉर्टेंट होता है। जब कोई कस्टमर स्टोर में जाता है तो उनकी नज़र सबसे पहले पैकेजिंग पर पड़ती है। अच्छा पैकेजिंग मतलब अच्छा फर्स्ट इंप्रेशन। सिंपल है boss. Second, contrast is the key. Wharton school के रिसर्च के अकॉर्डिंग जो प्रोडक्ट्स अपने कॉम्पिटिटर से विजुअली अलग दिखते हैं उनकी सेल्स जनरली ज़्यादा होती है। मतलब कि अगर आपका प्रोडक्ट शेल्फ पर चमकता है तो कस्टमर्स उसे डेफिनेटली उठाएंगे। Third, design that speaks volumes. Design में क्रिएटिविटी दिखाओ। अलग अलग size, vibrant colours, unique shapes, ये सब कुछ आपकी पैकेजिंग को स्टैंड आउट बनाएगा। आपको सिर्फ आउट ऑफ द बॉक्स सोचना है, literally. Fourth, less is more. Overload नहीं करना है इन्फॉर्मेशन से, सिर्फ ज़रूरी बातें, वो भी ऐसी तरीके से जैसे कस्टमर को इमीडिएटली अट्रैक्ट करे। Clarity is king. Fifth, sensory experience. Packaging का फील भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना उसका लुक। डिफरेंट टेक्सचर्स, फिनिशेस, ये सब मिलके एक मेमोरेबल एक्सपीरियंस क्रिएट करते हैं। सिक्स्थ, ब्रांडिंग एंड विजिबिलिटी। अपने ब्रांड को हाईलाइट करना ना भूलें। Social media links, QR codes, ये सब आजकल बहुत ज़रूरी है। डिजिटल दुनिया से कनेक्ट रहना पड़ेगा। Seventh, risk and rewards. Her change के साथ रिस्क होता है, लेकिन स्मार्ट डिसीजन से आप अपने ब्रांड को नए हाइट्स पर पहुंचा सकते हो। Be bold but smart. Eight, consistency is key. अपने ब्रांड के एसेंस को मेंटेन करते हुए नए एलिमेंट्स इंट्रोड्यूस करना इंपॉर्टेंट है। कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करना है कस्टमर्स में। तो बस दोस्तों, ये थी कुछ किलर टिप्स जिनसे आप अपने प्रोडक्ट की पैकेजिंग को और भी ज़्यादा इफेक्टिव बना सकते हो। Packaging is not just a box, it's brand ambassador. अगर आप इस टॉपिक के बारे में और डिटेल में सीखना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट www.startupyogis.com विजिट करें। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नियमित अपडेट्स पाते रहें।